बॉलीवुड सेलिब्रिटीज के फैंस अपने चहेते स्टार्स की शादियों को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड रहते हैं। फैंस शादी से जुड़ी हर छोटी बड़ी एक्टिविटी को जानने के लिए उत्सुक रहते हैं। इसलिए अब बड़े बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म्स भी सेलेब्स की शादियों की स्ट्रीमिंग राइट्स खरीदने में दिलचस्पी दिखाते हैं। हालांकि कुछ सालों में देखा गया है कि सेलिब्रिटीज अपनी शादियों को काफी हद तक सीक्रेट रखने की कोशिश करते हैं। ऐसा वो इसलिए करते हैं ताकि बाद में शादी की एक्सक्लूसिव फुटेज और फोटोग्राफ्स को मोटी कीमत पर बेचा जा सके। priyankachopra से लेकर नयनतारा और हंसिका मोटवानी तक इन सभी ने अपनी शादी की स्ट्रीमिंग राइट्स को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बेचा है। sidharthmalhotra और कियारा आडवाणी की शादी 7 फरवरी को जैसलमेर के सूर्यगढ़ पैलेस में हुई। शादी को पूरी तरह से गुप्त रखा गया था। शादी की एक भी वीडियोज या फोटोज कहीं से भी वायरल नहीं हो पाई। रिपोर्ट्स की माने तो सिद्धार्थ कियारा ने भी अपनी शादी की स्ट्रीमिंग राइट्स एक बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म को करोड़ों में बेच दी है। हंसिका मोटवानी ने 4 दिसंबर 2022 को बिजनेसमैन सोहेल कथूरिया से शादी की थी। उन्होंने पहले ही डिज्नी प्लस हॉटस्टार को शादी की स्ट्रीमिंग राइट्स बेच दिए थे। हाल ही में इसका प्रोमो भी रिलीज हुआ है। इसको एक सीरीज की तरह रिलीज करने की तैयारी है। हंसिका की शादी पर बनी सीरीज का नाम लव शादी ड्रामा है। नयनतारा और विघ्नेश ने भी अपनी शादी की स्ट्रीमिंग राइट्स को एक ओटीटी प्लेटफॉर्म को बेचा था। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये राइट्स 25 करोड़ में बेचे गए थे। हालांकि बाद में रिपोर्ट आई कि ये डील रद्द हो गई है क्योंकि विघ्नेश ने सोशल मीडिया पर शादी की कुछ अनसीन पिक्चर्स को पहले ही पोस्ट कर दिया था। priyankachopra और निक जोनस ने अपनी शादी की फोटोज को एक इंटरनेशनल मैगजीन को 18 करोड़ में बेचा था। उनकी शादी राजस्थान के उम्मेद भवन पैलेस में हुई थी। शादी में बिल्कुल नो फोन पॉलिसी थी। मीडिया की एंट्री न हो पाए इसके लिए वेन्यू के आसपास काफी टाइट सिक्योरिटी रखी गई थी। विराट कोहली और अनुष्का की शादी 2017 में हुई थी। दोनों ने भारत से बाहर जाकर इटली में शादी की थी। उन्होंने अपनी शादी की फोटोज और वीडियोज को एक मैगजीन को बेच दिया था। जानकारी के मुताबिक इस डील में मिले पैसों को विराट अनुष्का ने चैरिटी में दान कर दिया था।